हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों, आप लोग बाइक, कार और बस के डीजल एवरेज को ज़रूर से जानते होंगे, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि जो ट्रेन होती है, जो डीजल लोकोमोटिव वाली ट्रेनें होती हैं, वो कितना एवरेज देती हैं एक किलोमीटर में? कहने का मतलब ये है, जो डीजल लोकोमोटिव से चलने वाली ट्रेनें हैं वो एक लीटर में कितनी दूरी तय करती हैं, या फिर यूँ कहें कि एक किलोमीटर चलने में कितना फ्यूल उसमें खर्च होता है। तो चलिए आज के वीडियो में हम जानेंगे कि डीजल इंजन से चलने वाली ट्रेन का माइलेज कितना होता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं RAIL JOURNEYWithrahul. दोस्तों, डीजल इंजन में जो तेल की टंकी लगी होती है उसमें कई हिस्से होते हैं, एक 5000 लीटर का, एक 5500 लीटर का और एक 6000 लीटर का। सबसे ज़्यादा ध्यान देने वाली बात यह है कि डीजल इंजन में तेल का एवरेज गाड़ी के लोड के मुताबिक होता है। दोस्तों, डीजल इंजन से चलने वाली 12 कोच पैसेंजर ट्रेन की बात करें तो 6 लीटर में 1 किलोमीटर का माइलेज देती है। वहीं 24 कोच वाली एक्सप्रेस ट्रेन भी 6 लीटर में 1 किलोमीटर का माइलेज देती है। इसके अलावा अगर कोई एक्सप्रेस गाड़ी 12 कोच की है तो वो 4.5 लीटर का माइलेज देती है 1 किलोमीटर में। दोस्तों, आपने यहाँ पर कुछ नोटिस ज़रूर से किया होगा कि अगर 12 कोच वाली पैसेंजर ट्रेन है तो वो 6 लीटर का एवरेज देती है। वहीं 12 ही कोच वाली अगर कोई एक्सप्रेस ट्रेन है तो वो 4.5 लीटर का एवरेज दे रही है। तो इसका मतलब ये है कि पैसेंजर्स और एक्सप्रेस ट्रेन के माइलेज में अंतर होता है, और ये अंतर इसलिए है क्योंकि पैसेंजर्स ट्रेन सभी स्टेशनों पर रुकते हुए चलती है, तो इसमें ज़्यादा ब्रेक और एक्सीलेटर का इस्तेमाल होता है, इसीलिए इनका माइलेज काफ़ी कम होता है। इसके उल्टे में अगर बात करें एक्सप्रेस ट्रेन की, तो एक्सप्रेस ट्रेन के स्टॉपेज काफ़ी कम होते हैं और इसमें ब्रेक और एक्सीलेटर का इस्तेमाल काफ़ी कम होता है, जिसके कारण ये काफ़ी ज़्यादा माइलेज देती हैं कंपेयर टू पैसेंजर ट्रेन की। दोस्तों, बात करें मालगाड़ी की, तो मालगाड़ी की एवरेज बहुत अलग-अलग होती है, क्योंकि अगर मालगाड़ी का वज़न ज़्यादा है या उस पर वज़न है तो वो माइलेज कम देगी, और वहीं अगर मालगाड़ी का वज़न कम है यानी कि अगर खाली गाड़ी जा रही है तो उसका माइलेज ज़्यादा होगा। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ अब आप समझ गए होंगे कि डीजल इंजन से चलने वाली पैसेंजर्स, एक्सप्रेस और मालगाड़ी ट्रेन का माइलेज कितना होता है। दोस्तों, वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिए रेलवे से जुड़ी ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो पाने के लिए। दोस्तों, मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नई टॉपिक पर। तब तक के लिए जय हिंद and God bless you all.